प्रतिबंधित जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के मुखिया यासीन मलिक आज उनकी टाडा कोर्ट में सुनवाई थी और उस टाडा कोर्ट की सुनवाई के दौरान यासीन मलिक वर्चुअली टाडा कोर्ट की सुनवाई में पेश रहे और टाडा कोर्ट की सुनवाई के दौरान दोबारा से वारंट जो हैं वो इशू किए गए हैं और फ्रेश प्रोडक्शन वारंट जो है वो इशू किए गए हैं और कहा यह गया है कि यासीन मलिक को जो है कोर्ट में पेश किया जाए। आज जिस समय टाडा कोर्ट लगी, टाडा कोर्ट के लगने के बाद जब क्रॉस एग्जामिनेशन करने की बारी आई, क्योंकि जितने भी गवाह हैं उन गवाहों से सवाल जवाब करने को लेकर यासीन मलिक ने यह कहा है कि मैं खुद सवाल जवाब इनसे करूंगा। इस इंडियन एयरफोर्स के इंडियन एयरफोर्स के जवानों की शहादत के मामले में सुनवाई होनी थी आज और चार इंडियन एयरफोर्स के जो ऑफिसर थे उनकी शहादत का ये मामला है और ये आतंकी हमला 25 जनवरी 1990 को हुआ था और 2020 में जाकर इस मामले में चार्जेस फ्रेम किए गए थे और चार चार्जेस जो हैं वो सात इसमें एक्यूज्ड हैं उनके खिलाफ फ्रेम किए गए थे। इसमें आज भी जो बाकी एक्यूज्ड थे वो कोर्ट में पेश थे, सिर्फ यासीन मलिक वर्चुअली कोर्ट में हाजिर थे। तो क्रॉस एग्जामिनेशन जब हुआ तो सीबीआई की काउंसिल ने ये कहा कि जहां तक यासीन मलिक को जम्मू की जम्मू में लाकर टाडा कोर्ट में पेश करने की बात है, ऑलरेडी सीबीआई ने इस इस मामले में उच्चतम न्यायालय को यानी सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया है और वहां पर उन्होंने प्रोडक्शन वारंट को लेकर ये कहा है कि ऑलरेडी केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कहा है कि यासीन मलिक को जम्मू कश्मीर की कोर्ट में शिफ्ट नहीं किया जा सकता। तो उन्होंने जो प्रोडक्शन वारंट को जो है उसे अपोज किया है और उच्चतम न्यायालय में उन्होंने एक याचिका दायर की है, जिस याचिका के जरिए एक वो चाहते हैं कि ये प्रोडक्शन वारंट जो है वो कैंसिल किए जाएं और यासीन मलिक को जो है वर्चुअली अपने आप को डिफेंड कर, करने का मौका दिया जाए, वो वर्चुअली अपने आप को डिफेंड करें और वर्चुअली अपने आप को डिफेंड करने के बाद इस मामले की कार्रवाई आगे बढ़ाई जा सके। आज टाडा कोर्ट ने फ्रेश वारंट इसी मामले में जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के जो मुखिया हैं यासीन मलिक उन्हें इशू किए, क्योंकि उन्होंने आज दोबारा से इनकार किया। उन्होंने कहा कि मैं किसी की भी क्रॉस एग्जामिनेशन वर्चुअली नहीं करूंगा, आप मुझे कोर्ट में बुलाएं, मैं कोर्ट में खड़ा हूंगा, मैं वहां पर जिराह करूंगा। ये मामला उन चार इंडियन एयरफोर्स के ऑफिसरान का है जिनकी शहादत उन्नीस सौ नब्बे में घाटी में हुई थी। अब कोर्ट दोबारा से इस मामले की सुनवाई 22 दिसंबर 2022 को करेगा। कोर्ट ने इस मामले में फ्रेश प्रोडक्शन वारंट मलिक के खिलाफ इशू किए हैं। सीबीआई ने ऑलरेडी इस मामले को सुप्रीम कोर्ट के सामने चैलेंज किया है क्योंकि एमएचए की डायरेक्शंस हैं और कुछ और बुनियादें हैं जिस पर वो सीबीआई का ये कहना है कि वो उसे कोर्ट में पेश नहीं कर सकते हैं।
और जब कोर्ट में जज साहब ने उनसे सीबीआई के काउंसिल से ये पूछा कि आप कह तो रहे हैं कि आपने सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया है, तो उस मामले में कोई चीज़ आप हमें दिखाएँ ताकि हमको यकीन हो जाए कि आपने क्या कहते हैं आ, सुप्रीम कोर्ट के सामने गुहार लगाई है। तो उसको लेकर सीबीआई के काउंसिल ने कहा कि वो भी हम पेश करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उस बीच में TADA कोर्ट के जो जज थे उनका ये ऑर्डर आया, उसमें उन्होंने फ्रेश प्रोडक्शन वारंट जो इशू किए गए हैं। और ये भी बताया गया है कि जब वर्चुअल मोड में उनको पेश किया गया तो उन्होंने जितने भी विटनेस थे उनको क्रॉस एग्जामिन करने से इनकार कर दिया। और ये भी आपको जानकारी होगी कि यासीन मलिक ने ऑलरेडी जब कोर्ट ने उनसे ये कहा कि इस मामले में क्या आप कोई वकील चाहते हैं, तो उन्होंने इनकार किया। उन्होंने कहा मुझे वकील की कोई ज़रूरत नहीं है और उन्होंने एक एप्लीकेशन दी, जिस एप्लीकेशन में उन्होंने सरकार उन्होंने कोर्ट से गुजारिश की कि मेरे दोनों मामले, रुबिया सईद के किडनैपिंग वाला मामला और उसके अलावा ये जो आ, मामला है इंडियन एयरफोर्स के जवानों की और ऑफिसरान की शहादत का मामला है, इन दोनों मामलों में मैं जिरा खुद करूंगा, मैं सवाल जवाब खुद करूंगा, मुझे कोर्ट की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद उन्होंने कोर्ट से ये भी इजाज़त मांगी थी कि आप मुझे इस स्पेशल कोर्ट के सामने पेश होने की इजाज़त दें ताकि मैं जितने भी विटनेस आए इंडियन एयरफोर्स मामले के हैं उनसे उनकी जिराह कर सकूं। TADA कोर्ट अब इस मामले को 22 तारीख को सुनेगी। कोर्ट ने 2020 में इस मामले में इन इस के, केस में चार्जेस फ्रेम किए थे सातों जो एक्यूज हैं उनके खिलाफ। मलिक भी एक एक्यूज हैं इसमें। मलिक इस समय तिहाड़ जेल दिल्ली में है। 2019 में इन्हें गिरफ्तार किया गया था और उसके बाद इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट, उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। और इससे पहले आपको ये भी याद होगा कि एक टेरर फंडिंग मामले में भी मलिक को सज़ा सुनाई गई है और वो ताउम्र कैद की सज़ा है। सिर्फ इतना ही नहीं, मलिक के खिलाफ एक और मामला आज इसी TADA कोर्ट में था, जिस मामले की सुनवाई भी TADA कोर्ट में चल रही थी, वो मामला भी फंड, टेरर फंडिंग से जुड़ा हुआ है, उसकी सुनवाई भी आज ही हुई। अब कल दूसरे मामले की सुनवाई है, रुबिया सईद किडनैपिंग मामले की कल सुनवाई है। कल भी यासीन मलिक वर्चुअली जो है कोर्ट, वर्चुअल मोड में ही कोर्ट में पेश होंगे और कल उस मामले की सुनवाई होगी। लेकिन फिलहाल जो आज इंडियन एयरफोर्स के अफसरों की शहादत का मामला है, उस मामले में आज यासीन मलिक ने जितने भी विटनेस आए, जो भी विटनेस वहां मौजूद थे, उनको क्रॉस एग्जामिन करने से इनकार किया और कहा आप मुझे कोर्ट में आने की इजाज़त दें। और वहां पर सीबीआई के काउंसिल ने यह कहा कि हमने ऑलरेडी इनके प्रोडक्शन वारंट को जो है सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है और सुप्रीम कोर्ट से जब उस पर कोई फैसला होता है वो कोर्ट को बताया जाएगा। लेकिन कोर्ट ने कहा कि अगर आपके पास कागजी तौर पर कुछ है तो आप बताएं। उस पर सीबीआई ने कहा कि हम ज़रूर बताएंगे।